Safety start with me session में आपका स्वागत है। आज हम दो पहिया वाहन driving safety की चर्चा करेंगे और कुछ बुनियादी बातों को समझेंगे। चलिए शुरू करें। बाइक के महत्वपूर्ण हिस्से को चार भागों में बांट सकते हैं, जैसे टायर, ब्रेक, लाइट और इंजन। टायर, एक सही टायर आपके बाइक के माइलेज को बढ़ाता है, बल्कि सही समय पर ब्रेक लगाने पर गाड़ी को सुरक्षित रोकने में मदद करता है। आइए समझते हैं बाइक के टायर को आप कैसे चेक कर सकते हैं। पहला, देखकर। आप टायर को देखकर भी अंदाजा लगा सकते हैं, जैसे आप देख सकते हैं टायर के ज्यादा घिसा होने से बाइक का माइलेज कम हो जाता है और फ्यूल ज्यादा इस्तेमाल होने लगता है। वही ब्रेक लगाने पर टायर और सड़क के बीच घर्षण कम होने के कारण जल्द नहीं रुक सकता और दुर्घटना होने का कारण बन सकता है। टायर प्रेशर, सही बाइक के टायर प्रेशर बाइक के माइलेज को बढ़ाता है और साथ ही दुर्घटनाओं की संभावनाओं को कम करता है। हर बाइक के टायर के अनुसार बाइक प्रेशर अलग अलग हो सकते हैं। ब्रेक, बाइक में ब्रेक एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है जो हमें गाड़ी को सड़क पर परिस्थिति अनुसार गाड़ी को धीमा करने या रोकने में सहायक करता है। इसके सही से न काम करने की वजह से गाड़ी अनियंत्रण होकर दुर्घटना का शिकार हो सकता है। आइए देखते हैं ब्रेक की जांच कैसे करें। ड्रम ब्रेक के अंदर brake shoes होता है और कैसे पता करें बिना brake shoes खोलें कि आपका brake shoes घिस चुका है और अब बदलने की जरूरत है। ब्रेक ड्रम के ऊपर आप देख सकते हैं एक इंडिकेटर दिया होता है जिसे वेयरिंग इंडिकेटर कहते हैं और साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ होता है यूजेबल रेंज। ये हमें शो करता है कि brake shoes हमारा कितना यूज हो चुका है और कितना बाकी है। ये पॉइंटर ये इंडिकेट करता है कि हमारा ब्रेक शू कितने इस्तेमाल हो चुके हैं और कब खत्म होने वाले हैं। तो जब ही हम नया brake shoes डालते हैं तो ये इंडिकेटर शुरुआत पर होता है और जैसे जैसे यूज होता जाता है ये पॉइंटर धीरे धीरे लास्ट पर चला जाता है। जब brake shoe घिस जाता है तो ये इंडिकेटर लास्ट पॉइंट को छूना शुरू कर देता है। जब ये इंडिकेटर यहाँ पहुंच जाए तब समझ जाना चाहिए कि brake shoe को बदलने की जरूरत है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इंडिकेटर मिडिल पर है परंतु फिर भी ब्रेक नहीं लग रहा है। तो आप अगर बाइक के ब्रेक पेडल को दबाएंगे तो ये इंडिकेटर एंड पॉइंट तक पहुंच रहा है। इसका मतलब हमारा brake shoe घिस चुका है और अब नया brake shoe डालना होगा। बाकी के दो भाग अगले वीडियो में देखें। जानकारी ही सुरक्षा की नींव है। धन्यवाद।